सोनी ने अपने स्पाइडरमैन यूनिवर्स के एक और किरदार Kraven the hunter का trailer इस हफ्ते ड्रॉप कर दिया और trailer को देख एक ही बात कहना चाहूंगा, वाह क्या trailer है। फाइनली सोनी ने इस बार फैंस की सुनकर मूवी को आर रेटेड रखा। venom को तो हम आर रेटेड में नहीं देख पाए, पर Kraven the hunter ही सही, कई तो हमारी किस्मत चमकी। डिज्नी के इस पीजी थर्टीन एरा में R rated super hero content देखने के लिए हम सभी तड़प रहे थे और जिस स्टूडियो से हमें बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी उसी सोनी ने फैंस की पुकार सुनी। स्पाइडरमैन के इस टिटुलर विलन का किरदार यहाँ एरन टेलर जॉनसन कर रहे हैं, जो इससे पहले एमसीयू में क्विक सिल्वर को प्ले कर चुके हैं। Kraven the hunter के साथ उनका नाम मल्टीपल एमसीयू हीरोज को प्ले करने वाले लिस्ट में आ जाएगा। अभी अभी जॉनसन ने बुलेट ट्रेन में अपने एक्शन के साथ तहलका मचाया था और यही तहलका वो इस trailer में भी हमें मचाता दिखे। trailer से दिख रहा है कि यहाँ Kraven the hunter की ओरिजिन स्टोरी देखने को मिलेंगी। किस तरह से सर्जी क्रेवेनॉफ एक आम बच्चे से खूंखार hunter बनेगा ये हमें देखने मिलेगा। comic बुक्स में क्रेवन एक किलर hunter है जिसे स्पाइडरमैन को मारने के लिए हायर किया जाता है। कई बार स्पाइडरमैन की विलन टीम सिनिस्टर सिक्स का हिस्सा भी क्रेवन रह चुका है। सोनी के Marvel यूनिवर्स में ऑलरेडी हम मॉर्बियस और venom को देख चुके हैं। इतना ही नहीं, जल्दी मैडम वेब को भी बिग स्क्रीन पर हम देख पाएंगे। Kraven the hunter अक्टूबर 6 को थिएटर में देखने को मिलेंगी। एरन टेलर जॉनसन के साथ इस मूवी में एरियाना डिबॉस, क्रिस्टोफर एबर्ट और रसेल क्रो भी शामिल है। trailer से एक जबरदस्त वाइब आ रही है, मतलब बंदा लिटरली आगे पीछे ना देखते हुए किसी खूंखार जानवर की तरह लोगों को फाड़ रहा है। क्रेवन को उसकी पावर्स कैसे मिली इसकी भी छोटी सी झलक हमें trailer में देखने को मिली। शिकार करते वक्त एक शेर सर्जिया को जख्मी कर देता है। जख्मी सर्जिया को कमजोर समझकर उसके पिता निकोलो क्रेवेनॉफ ने वहीं मरने के लिए छोड़ दिया। उसी दिन उस शेर के खून से सर्जिया को उसकी पावर्स मिली। अब trailer में बंदा शेर के माफी लोगों को फाड़ रहा था। एक की तो नाक ही उसने दांतों से फाड़ दी, पर trailer में एक सीन है जहां सर्जिया क्लियरली मेंशन करता है कि वो बस उसके पिता के लोगों को मारता है और उनका ही शिकार वो हमें trailer में करते भी दिखा। राइनो का भी एक छोटा सा लुक हमें trailer में देखने को मिला। इस मूवी का मेन विलन वही होगा। कॉमिक्स में Kraven the hunter एक प्रॉपर विलन है, पर trailer से वाइब आ रही है कि वो यहाँ विलन नहीं बल्कि एक सिरफिरा बंदा है जो अपने पिता के बिजनेस को बंद करना चाहता है। सोनी ने मॉर्बियस के साथ ऐसा ही कुछ किया था जो मूवी टेरेबली फेल हुई थी। मॉर्बियस को देखते हुए इसी वजह से इस मूवी को आर रेटेड रखा गया है, जो सोनी के लिए बेस्ट डिसीजन है। Kraven the hunter को 130 मिलियन डॉलर के बड़े बजट के साथ बनाया जा रहा है, जिसके चलते मूवी को तगड़ा कलेक्शन करना होगा। इस मूवी को जेसी चैंडर ने डायरेक्ट किया है, जिन्होंने इससे पहले ट्रिपल फ्रंटियर और मार्जिन कॉल जैसी movies डायरेक्ट की थी। बिग बजट के चलते सीजीआई और वीएफएक्स भी अच्छे लग रहे हैं। एक और बात क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ये मूवी एमसीयू का हिस्सा नहीं होंगी, बल्कि सोनी के Marvel यूनिवर्स का हिस्सा होंगी, जिसमें ऑलरेडी दो venom movies और एक मॉर्बियस आ चुकी है और आगे मैडम वेब आने वाली है। Kraven the hunter का trailer आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं। इस तरह की और इंटरेस्टिंग videos देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।